हलो दोस्तों तो याद सबसे बहुत अच्छी ख़बर आई है फिरमवति घड़वाल उनिवसिटी यह 18-18 तारीफ को रिलीज किया गया है बहुत सारे से बच्चे होते हैं जिनको बी एसी में एडमिशन लेना होता है लेकिन डू टू सम रिजन्स वो जो है डोमेंड गलत फि हमने ञांगी होता कि कौन सा और ऩenda कैसे होता है हमारी एक समस्थे बरहत हो जाएगा प्लीज हमें हमारी जो भी टेस्स हम ने दिया उसके वैसिस पर हमें एंडिमिशन दिया जए तो यह हमवतित왏ं धारवालिख से तरफ से नउंटीस आया है कि बहुत सरस aux Him बच्चे हैं जो कि BSC courses के अंदर admission लेना चाहते हैं, BA courses के अंदर admission लेना चाहते हैं, लेकिन उनके पास specific domain नहीं है, because बहुत सारे बच्चों ने जो है, वहाँ पे form के अंदर select किया था, just like गड़वाल university का वो course, और जब गड़वाल university के portal भी वो लोग चेक आउट करते हैं, तो उनको पता चलता है कि बच्चे जो है, eligibility criteria satisfied नहीं करबारे, उन्होंने जो domain ठीक से select नहीं किया, लेकिन हमारा एजुकेशन जो system बनाया गया है, चाहिए बारे low है, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाया गया है, चाहिए हम प्रोटक्ट रह सकें, हमारी help हो सकें, हमारी साहिता हो सकें, तो उसलिए सेमेमवातिक अडवाल उनिवसेटी की तरफ से update आया है, कि जिन भी बच्चों को, जिन्होंने सही domain नहीं लगाए थी, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ COET अपियर किया है, ठीक है, और वो जो है, admission लेना चाहते थे, अगर आपके डोमेंट ठीक नहीं थे, अगर आप इलिजिबल नहीं थे पहले, लेकिन अब आप इलिजिबल हैं, तो सारी के सारी बच्चों को मैं एक कहना चाहूँगा, जरूर से जाके हिमवति गड़वाल उनिवसेटी में रजिस्टर कीजिए, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं, जिनको अभी भी admission के बारे में बहुत कुछ समझ नहीं आ रहा है, के बारे में कि भया मैं करना क्या है, करना कैसे है, क्या करें हम, तो वो सारे के सारे बच्चे क्या कर सकते हैं, नीचे help line number दे आगे हैं, उस पर call कर सकते हैं, या फिर हमारा यार, एक C&T guidance plan चलता है, उसके अंदर आप जो है join कर सकते हैं, वहां पे आपका complete admission करा जाता है, कैसे आपको कौन से college में, कैसे आपको college अलोट होता है, document, fees process, किस-किस university में आप apply करेंगे, किस से apply करेंगे, इस पेसल यार, 45 plus admission जो है, परसेंट admission आपके sport round के अंदर feeling होते हैं, basically इसका main reason यह होता है, कि university ने first round निकाला, बच्चों ने fees पी की, कुछ बच्चों ने withdraw कर देते हैं, फिर से college वाले second round निकालते हैं, वही process रहता है, third round में भी बच्चे छोड़ के चले जाते हैं, university वाले यार, परेशान हो जाते हैं, कि एसे तो सारे round से चोड़ के जाएंगे बच्चे, कुछ बच्चे क्या होते हैं, यार, register नहीं कर पाते हैं, जिनके काफी इचे marks होते हैं, बहुत सारे से बच्चे होते हैं, जिनके यार, भीया, हमारे जो दीतने, आपके college में, बच्चे उन admission ले सकते हैं, मारे portal पे, direct admission, open counseling जिसको हम बोलते हैं, उसके अंदर basically आपको जो है, college registration की भी सम्रावाट पोटल पे जरूत नहीं है, आपको जो भी है, directly on the basis of CMT score के basis पे, general basis पे आपको seat alert की जाती है, इसको हम open counseling बोलते हैं, बहुत सारे colleges physical counseling भी स्टार्ट करते हैं, for better COT admission and government हम जिवा COT का दुनिया का नहीं, इंडिया का नहीं, पूरी दुनिया का सबसे कम prices पे आपको admission allotment करवाते हैं, only for 1499 रुपय मा आपकी COT की complete counseling कार दी जाती है, तो सारे के सारे बच्चे जरूर से जाके enroll कर सकते हैं, COT admission 2022, guys, welcome, best of luck, और जो भी बच्चे prepare करना चाते हैं, CO security 2022, 2023 वो भी नीचे WhatsApp पे contact कर सकते हैं, ठीक है guys, thank you, thank you so much, कूप बढ़ते रो, छोटों से ब्यार करो, बढ़ों का समान करो, धन्यवाद